हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में हम नेक्स्ट प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन में क्या दिया है, if u equals to ln x square x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, then we have to find do u by do x plus do u by do y plus do u by do z हमको निकालना है। तो पहले लिखेंगे गिवन। गिवन में क्या दे रखा है, u equals to ln x cube plus y cube plus z cube minus three x y z दिया है। तो फर्स्ट क्या करेंगे, do u by do x निकालेंगे। तो do u by do x equals to do by do x of इतना, do by do x of ln x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. तो इसको अगर हमको निकालना है तो पहले ये जानना होगा कि do by do x of ln x होता है वन बाई एक्स, मतलब लॉन के अंदर जो भी एंगल है, जैसे कि लॉन एक्स है ना, एक्सप्रेशन जो भी है, तो लॉन एक्स, एक्स क्या है, यहाँ पे एक्स बचा है, ठीक है। तो do by do x of ln x या do by do x of ln y, ऐसा कुछ भी हो तो one one divide by denominator में वो एक्सप्रेशन आ जाता है। तो यहाँ पे हमको करना है do by do x of ln x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. तो do u by do x equals to ये जितना टर्म है सबको डिनोमिनेटर में लाना है, तो वन डिवाइड बाई एक्स है ना फॉर्मूला, तो एक्स, इसको एक्स सोचो, सो टोटल अगर हम एक्स सोचेंगे तो one divide by x cube plus y cube plus z cube minus three x y z आएगा, into do by do x of ये जितना है उसका डेरिवेटिव होगा, ठीक है। तो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z का डिफरेंशिएशन होगा partial with respect to x. उसके बाद do u by do x equals to do by do x of x cube कितना होगा, एक्स क्यूब का डिफरेंशिएट कर रहे हैं partial with respect to x, तो थ्री एक्स स्क्वायर होगा, वाई कांस्टेंट होगा क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू एक्स हम पार्शियली डिफरेंशिएट कर रहे हैं, तो वाई क्यूब भी कांस्टेंट होगा, जेड क्यूब भी कांस्टेंट होगा, तो इसका वैल्यू जीरो जीरो यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देना है, माइनस साइन यहाँ पे माइनस साइन डाल देंगे। उसके बाद थ्री एक्स वाई जेड है ना, तो do by do x of three x y z होगा। तो विद रिस्पेक्ट टू एक्स अगर हम कर रहे हैं तो वाई जेड एंड थ्री तीनों कांस्टेंट है, तो थ्री वाई जेड बाहर निकाल लिया, do x by do x जो कि वन होगा, होल डिवाइड बाय ये x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, इतना हो गया। उसके बाद इसको थोड़ा लिख देंगे three x square minus three y z whole divide by x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, ठीक, इसको इक्वेशन वन दे देंगे। नेक्स्ट देखते हैं क्या होता है, ठीक है। उसके बाद क्या आ रहा है, do u by do y equals to do by do y of, वहाँ पे हम do u by do x निकाल लिए, अब do u by do y निकालना है, तो do u by do y equals to do by do y of ln x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. तो यहाँ पे क्या है, सेम ये जो भी है एक्सप्रेशन लॉन के साथ जो ब्रैकेट के अंदर एक्सप्रेशन है उसको डिनोमिनेटर में ला लो, क्योंकि do by do x of ln x कितना वन बाई एक्स ना, तो टोटल को एक्स सोचो तो डिनोमिनेटर में आ जाएगा, into do by do y of अंदर का मटेरियल जो है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. हाँ, तो विद रिस्पेक्ट टू वाई हम कर रहे हैं पार्शियली डिफरेंशिएट, तो एक्स क्यूब एक्स कांस्टेंट होता है, एक्स क्यूब भी कांस्टेंट, तो उसका वैल्यू जीरो, Do by do y of y cube क्या होगा, three y square. Do by do y of z cube क्या होगा, जीरो, क्योंकि जेड को हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू वाई, तो जीरो हो गया। माइनस साइन, यहाँ पे माइनस साइन गिर गया। फिर do by do y of three x y z करना है, तो यहाँ पे क्या होगा, थ्री एक्स एंड जेड तीनों कांस्टेंट है, तो इसको यहाँ मैं लिख दिया। फिर do y by do y cancel होकर वन होगा, d y do y x cube plus y cube plus z cube minus three x y z जो है यहाँ पे मैं लिख दिया, ठीक। उसके बाद so do u by do y कितना आ रहा है, three y square minus three x z whole divide by x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, ये इक्वेशन टू हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, do u by do z निकालेंगे, तो do by do z of ln का वैल्यू लॉन डाल देना। उसके बाद इसका क्या, ये टोटल को एक्स सोचो तो क्या होगा, one by x cube plus y cube plus z cube minus three x y z होगा। उसके बाद do by do z of chain rule, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. उसके बाद इसको डिफ्रेंशिएट करो विद रिस्पेक्ट टू जेड, तो क्या होगा, एक्स कांस्टेंट होगा, विद रिस्पेक्ट टू जेड कर रहे हैं ना, तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। इसको करेंगे do by do z of z cube, three z square होगा, माइनस साइन को मैं यहाँ माइनस साइन डाल दिया। Do by do z of three x y z करना है, यहाँ पे क्या होगा, विद रिस्पेक्ट टू जेड कर रहे हैं ना, तो थ्री एक्स वाई कांस्टेंट है, निकाल दो बाहर, तो do z by do z बचा, कैंसिल होके वन होगा, divide by x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, okay. उसके बाद इसको लिखना है three z square minus three x y divide by x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, इसको इक्वेशन थ्री हो गया। अब क्या करना है हमको, equation one, equation two, equation three को ऐड करना है, क्योंकि हमको do u by do x plus do u by do y plus do u by do z निकालना था ना, इसी के लिए, ठीक है। तो क्या करेंगे, do u by do x plus do u by do y plus do u by do z करेंगे, equals to do u by do x जो आया, do u by do y जो एक्सप्रेशन आया, फिर do u by do z उसको यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं x cube plus y cube plus z cube minus three x y z common है तीनों में, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, तो हम कॉमन निकाल सकते हैं, तो कॉमन निकाल लिया। उसके बाद three x square minus three y z, three y square minus three x z जो न्यूमरेटर में उसको लिखना है यहाँ पे, three z square minus three x y हो गया। उसके बाद यहाँ पे three x square plus three y square plus three z square को मैं सेट कर दिया। उसके बाद minus three x y minus three y z minus three z x by x z, ठीक। उसके बाद यहाँ पे three x square three y square three z square, फिर थ्री थ्री थ्री, यहाँ पे टोटल टर्म में थ्री कॉमन है तो थ्री को कॉमन निकाल लो, कॉमन निकाल लिया। उसके बाद यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं, x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x होगा, थ्री कॉमन निकालने बाद divide by x cube plus y cube plus z cube minus three x y z का फॉर्मूला होता है x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x formula. तो ऊपर का नीचे का कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल होने के बाद क्या बचेगा, three by x plus y plus z, ठीक है। तो do u by do x plus do u by do y plus do u by do z का वैल्यू आ रहा है three by x plus y plus z. तो इसी के साथ पहला वाला क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, ठीक है। सेकंड देखो, given y u equals to ln x cube plus y cube plus z cube minus three x y z है। इसमें क्या करना है, do, do square u by do x square, do square u by do y square plus do square u by do z square निकालना है। तो क्या करेंगे, हमारे पास do u by do x है पिछले प्रॉब्लम से, three x square minus three y z by x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. Similarly do square u by do x square आपको हमको निकालना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, do by do x of do u by do x, इसको हम क्या लिख सकते हैं, do by do x of do u by do x is equal to do by do x of do u by do x. क्या है हमारे पास, ये एक्सप्रेशन है, तो यहाँ पे लिख दो three x square minus three y z upon में x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. लिखने के बाद अब यहाँ पे you by we form गिरेगा। You by we form क्या है, यहाँ पे लिखा हूँ do by do x of u by v, मतलब वी को रख के do u by do x इसका डिफ्रेंसिएशन, तो do u by do x minus u को रख के वी का डिफ्रेंसिएशन, तो do, do v by do x divide by denominator का स्क्वायर। तो सेम यहाँ पे भी होगा, कैसे करेंगे, न्यूमरेटर है डिनोमिनेटर है, तो डिनोमिनेटर को रख के न्यूमरेटर का डिफ्रेंसिएशन माइनस न्यूमरेटर को रख के डिनोमिनेटर का differentiation whole divide by denominator का स्क्वायर, इतना हो गया। उसके बाद इसको सॉल्व करना है। फिर क्या हो रहा है, तो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, फिर उसको डिफ्रेंसिएशन करने से कितना हो रहा है, six x minus zero minus three x square minus three y z, फिर वहाँ पे उसको डिफ-, मतलब डिफ्रेंशिएट करोगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो क्या होगा, three x square minus three y z whole divide by x cube plus y cube plus z cube minus three x y z का होल स्क्वायर, इतना हो गया। Similarly do square y by do y square अगर हम निकालेंगे तो हम इसको गेस भी कर सकते हैं। कैसे, do square by do x square में हमको क्या निकला था, इतना एक्सप्रेशन निकला ना। यहाँ पे देखो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z common रहेगा, ठीक है। वहाँ पे सिक्स एक्स हुआ था क्योंकि हम एक्स के रिस्पेक्ट में निकाल रहे थे, तो यहाँ पे क्या होगा, do square by do y square निकालने के समय यहाँ पे एक्स के जगह वाई रहेगा, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर था, यहाँ पे निकालने टाइम वाई स्क्वायर होगा। यहाँ पे एक्स को निकाल रहे थे ना तो वाई जेड बचा, यहाँ पे वाई को निकाल रहे थे हम, मतलब वाई स्क्वायर निकाल रहे हैं ना तो एक्स जेड बचेगा। सिमिलरली यहाँ पे ये टर्म और ये टर्म सेम आ रहा है, देखो मतलब दोनों का स्क्वायर होगा, मतलब three x square minus three y z का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। ये टर्म जो होगा ये टर्म भी वही आएगा, आप निकाल के देख सकते हैं do square by do y square तो सेम ही आएगा, हम ऐसे लिख सकते हैं सिमिलरली बोल के। Similarly do square by do z square अगर हम लिखते हैं सेम होगा, सिक्स वाई है यहाँ पे सिक्स जेड होगा, क्योंकि हम डो जेड स्क्वायर नहीं, do square by do z square निकाल रहे हैं ना, तो six z minus zero minus y जगह में जेड, तो जेड स्क्वायर, यहाँ पे जेड के जेड का निकाल रहे हैं हम do square by do z square, तो एक्स वाई बचेगा, जेड नहीं रहेगा यहाँ पे, क्योंकि जैसे कि अब यहाँ निकाल रहे हैं हम वाई का निकाल रहे हैं तो वाई नहीं रहेगा यहाँ पे, यहाँ पे जेड का निकाल रहे हैं तो जेड नहीं रहेगा। ये टर्म जो है ये टर्म वही हो रहा है यहाँ पे, सिमिलर आ रहा है, सिमिलर टर्म्स आ रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पे हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। Now adding equation 1 2 and 3, तीनों इक्वेशन को ऐड अगर हमको करना है तो do square u by do x square, do square u by do y square plus do square u by do z square, okay, which is equals to, हाँ यहाँ पे देखो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, यहाँ पे भी x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, यहाँ पे भी x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, मतलब तीनों डिनोमिनेटर में कॉमन है, कॉमन को हम बाहर निकाल सकते हैं, ठीक। फिर यहाँ पे क्या बच रहा है, सिक्स एक्स माइनस जीरो मतलब सिक्स एक्स ना, तो सिक्स एक्स माइनस इसका क्या है, ये स्क्वायर है, तो three x square minus three y z का होल स्क्वायर। हम्म, उसके बाद यहाँ पे सिक्स वाई बचेगा, six y minus three y square minus three x z का होल स्क्वायर। हम्म, उसके बाद यहाँ पे six z minus three z square minus three x y का whole square, three z minus three x y का होल स्क्वायर। हम्म, इतना हो गया। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या हो रहा है, तो one by x cube plus y cube plus z cube minus three x y z इतना तो कॉमन था। वहाँ पे क्या हो रहा था, six x six y six z को एक जगह हम रख सकते हैं। अगर हम फिर वहाँ से माइनस कॉमन निकालेंगे तो क्या बचेगा, three x square minus three y z का whole square plus three y square minus three x z का whole square plus three z square minus three x y का होल स्क्वायर, इतना होगा। उसके बाद यहाँ से हम सिक्स कॉमन निकाल सकते हैं, तो सिक्स कॉमन अगर निकालेंगे तो x plus y plus z minus, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे माइनस, ठीक। फिर यहाँ पे ये टर्म को लिख दो, three x square minus three y z का whole square plus three y square minus three z x z का whole square plus three z square minus three x y का होल स्क्वायर, ब्रैकेट क्लोज कर दिया, हो गया। अब यहाँ पे ये टर्म कॉमन है, एक काम करो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो क्या होगा, six x plus y plus z divide by ये टर्म, ये टर्म को हम कैसे लिख सकते हैं, इसका फॉर्मूला है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z का फॉर्मूला है x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z plus minus z x, ये फॉर्मूला है इसका। फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किए, माइनस को माइनस, फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना होगा टोटल टर्म के साथ, तो क्या लिखा मैं डिनोमिनेटर में इसको लिख दिया x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, फिर इसको जैसा है वैसे टर्म को यहाँ लिख देना three x square minus three y z का whole square plus three y square minus three x z का whole square plus three z square minus three x y का होल स्क्वायर, फिर इसको इसके साथ कैंसिल कर देना है, तो लास्ट में इतना ही टर्म बचेगा। तो इसके साथ सेकंड प्रॉब्लम जो नेक्स्ट प्रॉब्लम था उसको भी हम सक्सेसफुली सॉल्व कर दिए, ठीक है।